इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गैनो डर्मा क्या है, ये हमारे शरीर में किस तरह काम करता है और इसके health benefits क्या है। और इसी के साथ हम बात करेंगे कि गैनो डर्मा को king of herbs, याने कि जड़ी बूटियों का राज़ा क्यों कहा जाता है। गैनो डर्मा एक प्रकार का मश्रूम है जो की ट्रॉपिकल रीजिन्स में पाया जाता है। इसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है। चाइना में इसे लिंजी कहते हैं। जेपैन में इसे रिशी कहते हैं। इंडोनेशा में इसे जामूर कहते हैं। और ग्लोबली ये गै गैनोडर्मा पे deep research किया है कई hospitals, colleges और कई pharmaceutical companies ने गैनोडर्मा पे deep research, analysis और experiments किये हैं जिसकी वज़े से इसके चमतकारी गुणों का पता हम सभी को चल पाया है और इसी वज़े से गैनोडर्मा को जीवन की बूटी भी कहा जाता है तो चलिए अब जानते हैं कि गैनोडर्मा को ऐसा क्यों कहा गया है दोस्तों गैनोडर्मा हमारे शरीर में तीन तरह से काम करता है पहला यह हमारे शरीर को स्कैन करता है चेक करता है और यह पता लगाता है कि शरीर के कौन से हिस्से में गर्बड़ी चल रही है या फिर क्या बिमारी है और फिर उस पे काम करता है दूसर और organs को मिलाके बनता है हमारा पूरा शरीर Ganoderma cell level पे काम करता है ये हर एक cell को clean करता है detoxify करता है और cells में से toxin को बाहर निकालता है और cells को healthy बनाता है हमारे cells healthy रहेंगे तो हमारे tissues healthy रहेंगे tissues healthy रहेंगे तो हमारे organs healthy रहेंगे और organs healthy रहेंगे तो हमारा पूरा शरीर healthy रहेगा और तीसरा काम ये हमारे internal organs को balance करता है और immune system को मजबूत बनाता है हमारे शरीर में कई प्रक्रिया होती है जैसे कि respiration, blood circulation, digestion, absorption, ganoderma इन सभी प्रक्रिया को संतुलित करता है और शरीर को सही portion लेने में मदद करता है और दोस्तों सबसे बड़ी बात इसका कोई side effect नहीं है तो चलिए अब देखते हैं ganoderma के health benefits पहला for brain health ganoderma brain से related सभी समस्याओं में कारेगर होता है इसी के साथ ganoderma के saving से आपको मांसिक मजबूती मिलती है यानि कि आपकी दिमागी कमजोरी दूर हो सकती है क्योंकि इसमें ऐसे पोशक तत्वा पाएं जाते हैं जो brain के लिए आवशक है दूसरा for immune system ganoderma में मौझूद anti-oxidants हमें free radical से बचाने का काम करते है इसके सेवन से हमारे शरीर की रोग प्रती रोदक्षमता बढ़ती है ये एक प्राकृतिक antibiotic है जो कि microbial और अन्य बिमारियों को ठीक करता है तीसरा for cancer treatment ये prostate और breast cancer से हमारी सुरक्षा करता है इसलिए cancer के मरीज ganoderma से राहत पा सकते हैं ganoderma एक cancer patient के अंदर cancer cells में anti-cancer activity करके उन cancer cells को बढ़ने से रोगता है और उसे suppress करता है चौथा for heart health ganoderma में high nutrients पाई जाते हैं इसलिए ये दिल के लिए बेहत अच्छा होता है इसमें कई तरह के enzymes पाई जाते हैं जो कि cholesterol level को नियंतरित करते हैं तो अगर आपको रिदे से सम्मद्द कोई भी दिक्कत है तो आप ganoderma का 7 कर सकते हैं पांचवा for diabetes ganoderma वो सब कुछ देगा जो कि एक diabetes के patient को चाहिए इसमें vitamins, minerals और fiber होते हैं ये शरीर में insulin बनाने में भी मदद करता है छटवा for weight loss इसमें lean protein होता है जो कि वजन घटाने में बहुत ही कारेगर होता है मोटापा कम करने वाले लोगों को protein diet पे रहने के लिए कहा जाता है जिसमें mushroom खाना बेहदी अच्छा माना जाता है साथवा for digestive system मश्रूम में vitamin B होता है जो कि बोजन को glucose में बदल कर उर्जा पैदा करता है vitamin B और vitamin B3 इस कारे में उत्तम है इसलिए इसका सेवन आप एक अच्छे digestive system को पाने के लिए भी कर सकते हैं और आखरी oral health ग्यानोडर्मा आपके overall oral health को भी support करता है दोस्तों ग्यानोडर्मा आपको एक healthy lifestyle प्रदान करता है और इसका कोई side effect नहीं होता इसलिए हर कोई इसका उपयोग कर सकता है बच्छे, बूढे, महिला, पुरुष सभी ग्यानोडर्मा का सेवन कर सकते हैं